हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज फिर हाजिर हूँ गोल्ड के वीकली एनालिसिस के साथ और आज मैं आपको बताऊंगा कि गोल्ड में अगले वीक में क्या मूवमेंट आने वाली है। और इसके साथ साथ पहले मैं आपको ये भी बताऊंगा कि पिछले वीक मार्केट ने किस किस तरीके से हमें ट्रैप करने की कोशिश की है और किस तरीके से हमने टेन ईयर यील्ड को यूज़ करके अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये वो वाहिद टूल है जो हमने आपको इसी लाइव ट्रेडिंग रूम के दौरान और गोल्ड वीकली एनालिसिस के दौरान इंट्रोड्यूस करवाया था। इसके साथ साथ हमें और भी बहुत ज़्यादा टूल और इंडिकेटर आपको इंट्रोड्यूस करवाए हैं जो कि लीडिंग इंडिकेटर है और जो आपको पहले ही बता देते हैं कि मार्केट ने आने वाले दिनों में बुलिश होना है या बेरिश होना है। इस वीक किस तरह से हमने टेन ईयर यील्ड ने हमें बचाया उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। पिछले वीक में कौन कौन से फंडामेंटल की इंडिकेटर थे और उनका आने वाले वीक में क्या इंपैक्ट रहेगा इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। ना सिर्फ इस वीक में एनएफपी है बल्कि और भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ हैं, तो बी विद मी, ये वीक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है और गोल्ड वीकली एनालिसिस की वीडियो बहुत ज़्यादा शानदार होने वाली है। तो पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा और वीडियो को अभी से लाइक कर दें। My name is raheelnawaz, welcome to Forexustaad.com। Okay guys, तो चलते हैं हम अपनी स्क्रीन पे और देखते हैं गोल्ड के वीकली एनालिसिस कैसे रहेंगे आज। सबसे पहले हमने आपको पता है कि इवेंट्स चेक करने होते हैं और इवेंट्स के अंदर देखते हैं कि इकोनॉमिक कैलेंडर के कौन कौन से इवेंट्स हैं। सबसे पहली चीज़ जो, जो है ये कि संडे जब ये वीडियो बन रही है तब ये संडे को ये देखें, यूरोपियन प्रेसिडेंट लगार्ड बात करेंगे समिट के ऊपर, ठीक है, जैक्सन होल सिंपोजियम पे। जैक्सन होल सिंपोजियम अभी भी जा, जारी है और उसके बाद जो बैंक ऑफ जापानीज़ के गवर्नर हैं वो बात करेंगे समिट के साथ। तो कल यूएस के प्रेसिडेंट यानी कि यूएसडी के गवर्नर ने बात की थी और आज ईसीबी एंड जापानीज़ और बाकी जितने भी गवर्नर हैं वो बात करेंगे। और दूसरी बात, मंडे को मंडे को बैंक हॉलीडे है ब्रिटिश पाउंड का, बट बाकी सारी करेंसीज काम करेंगी, एयूडी और यूएसडी वगैरह वगैरह वगैरह, लेकिन यूएसडी की कोई ख़ास न्यूज़ नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें ट्यूसडे की तो ट्यूसडे वाले दिन जो है एयूडी एयूडी यूएसडी का बड़ा अच्छा डाटा है। इसके अलावा ट्यूसडे वाले दिन ही यूएसडी का S and P C B composite twenty H P I year by year है। इस न्यूज़ के बारे में डिटेल अगर जानना चाहते हो तो लाइव स्ट्रीम अटेंड करना मंगल वाले दिन। मंगल वाले दिन इस न्यूज़ के बारे में मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा। इसके अलावा बहुत ही लीडिंग इंडिकेटर और बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ यानी कि C B consumer confidence and jobs opening, ये मंगल वाले दिन इंपॉर्टेंट डाटाज हैं। और मंगल वाले दिन चूँकि उनतीस अगस्त होगी तो उनतीस अगस्त वाले दिन ये सारा कुछ बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होने वाला है, स्पेशली यूएसडी से रिलेटेड। अगर हम बात करें बुध की तीस अक्टूबर तीस अगस्त दो हज़ार तेईस की। तो यूरो की न्यूज़ हैं, ईयूडी की न्यूज़ हैं। इसके अलावा यूएसडी की बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, अगर आप देखें तो ADP employment change, ADP non farm employment change and GDP quarter by quarter. Oh my god, oh my god, it's really really good week for the trading. मतलब मंडे को छोड़ के हर दिन में कुछ ना कुछ है भाई सरप्राइजिंगली। इसके अलावा pending home sale and crude oil की इन्वेंट्रीज भी मौजूद हैं इसी वीक के अंदर। इसके अलावा अगर हम बात करें 31 अगस्त 2023 की, तो 31 अगस्त 2023 को चाइना का मैन्युफैक्चरिंग का डाटा है, which is very important for crude oil and dollar as well. इसके अलावा अगर हम बात करें यूरो के, C P I, flash C P I वगैरह वगैरह वगैरह, एंड एंड वाला दिन है, लास्ट मंथ का, मंथ का लास्ट डे है, तो इसमें यूएसडी की भी बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जिस तरह के पीसीई प्राइस इंडेक्स और एम्प्लॉयमेंट क्लेम्स। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट मंथ है और इंपॉर्टेंट ही क्लोज हो रहा है। इसके अलावा कुछ पर्सनल इनकम जैसी और नेचुरल गैस, शिकागो पीएमआई जैसी लो इम्पैक्टेड न्यूज़ मौजूद हैं। अगर हम बात करें मंथ के पहले दिन यानी कि फ्राइडे की, तो आपको पता होता है कि हर महीने का जो पहला वीक होता है उसका जो जुम्मा होता है उसमें होता है नॉन फॉर्म एम्प्लॉयमेंट चेंज यानी कि एनएफपी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीक रहने वाला है भाई साहब, ट्रेडिंग के लिए तैयार रहें। इसके अलावा एवरेज आर्ली अर्निंग आपको पता ही होता है, एनएफपी तो है ही, अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम और रेट्स होता है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो है ISM manufacturing PMI and ISM services PMI, ये मैन्युफैक्चरिंग प्राइसेस एंड कुछ और भी डाटाज हैं जो इस वीक में होंगे। तो वीक कुल मिला के बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रहने वाला है। तो ये रहे इस वीक के इंपॉर्टेंट डाटाज। और ये वीक, इस वीक के अंदर ये कमाल है कि इसके अंदर मंथ ख़त्म भी हो रहा है और नया मंथ स्टार्ट भी हो रहा है। तो पहला जो मंथ का पहला दिन है वो जुमे वाला दिन होगा और उसमें आपको एनएफपी जैसी बड़ी न्यूज़ का सामना है। तो मतलब कि क्लोजिंग भी इंपॉर्टेंट एंड ओपनिंग भी इंपॉर्टेंट इसी वीक में होगी। चलिए बढ़ते हैं डॉलर इंडेक्स के चार्ट पे और सबसे पहले डॉलर इंडेक्स को टेन यील्ड को देखते हैं कि वो किस तरह मूव करेंगी। ओके, तो हमने सबसे पहले मंथली देखना होता है डॉलर इंडेक्स का कि मंथली कैसा रहेगा। आपको याद होगा कि कुछ वीक पहले, एक दो वीक पहले मैंने सेल का पेंडिंग ऑर्डर लगाया था, सेल लिमिट का एक सौ चार अशारिया छः सौ के करीब, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट उसी एरिया की तरफ बढ़ रही है और आने वाले वीक में उसको टच कर जाएगी। मैं इसको पेंडिंग ऑर्डर को उठा के थोड़ा सा ऊपर लेके जाऊंगा, 105 पे लेके जाऊंगा। 105 पे हम डॉलर, डॉलर इंडेक्स को सेल साइड वाली साइड में देखेंगे। लेकिन अगर हम मंथली कैंडल को देखें तो भाई साहब मंथली कैंडल तो कह रही है कि मुझे सेल करने की गलती मत करना, और डॉलर में बहुत जान है। लेकिन अभी भी 5 दिन है भाई साहब क्लोजिंग में, तो 5 दिन के बाद हम देखेंगे कि मार्केट की ये कैंडल कैसे क्लोज होती है। अगर तो इसी तरीके से ये मारूबुज़ो बुलिश कैंडल क्लोज हुई तो मे बी हमें गोल्ड डॉलर इंडेक्स को मज़ीद ऊपर वाली साइड पे देखना पड़े, जो कि मार्केट अपने प्रीवियस हाई यानी कि जो इस साल का हाई था ये देखें एक सौ पाँच अशारिया सात सौ, एक सौ पाँच अशारिया नौ सौ और एक सौ छः को भी टच कर सकता है डॉलर इंडेक्स। ये मंथली की बात बता रहा हूँ। अगर हम वीकली की बात करें तो पिछले पाँच सात वीक से मार्केट मुसलसल बाय मोड में जा रही है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः वीक से मुसलसल मार्केट बाय जा रही है। और अगर आप मेरा पेंडिंग ऑर्डर चेक करें तो मेरा पेंडिंग ऑर्डर सिर्फ मूविंग एवरेज के ठीक एक्यूरेटेड है और हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल है उसकी एक्यूरेटेड है। तो डैट मीन कि अगर मार्केट अप साइड पे मूव करती है, डैट मीन कि अगर मार्केट ने अपवर्ड बिहेवियर कायम रखना है तो ठीक है, वो हमारी मूविंग एवरेज को और स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करे, लेकिन मुझे ऐसा पॉसिबल होता हुआ नज़र नहीं है। ऐसी भी कोई चीज़ नहीं है यार, यूएसडी में इतनी भी कोई जान नहीं है कि यूएसडी बहुत ही ज़्यादा अप साइड पे निकल जाए और डॉलर इंडेक्स जो है वो अपने नए हाइज की तरफ आ जाए। अभी वहाँ पे रिसेशन भी है, वहाँ पे अभी महंगाई के साथ साथ और अनएम्प्लॉयमेंट और भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, बैंक डिफ़ॉल्ट हो रहे हैं मुसलसल और इस तरह की काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो ऑलरेडी हो रही हैं। तो मेरे ख्याल से इस तरह का कोई सिनेरियो नहीं है। और वैसे भी अगर वीकली में देखें, अगर छः सात वीक से मार्केट मुसलसल बुलिश जा रही है तो अब एक आधा वीक तो इसको बेरिश बनाना बनता ही है। सो मेरे ख्याल से अगला ये वाला वीक आखिरी वीक होगा अगर बुलिश वीक ये बनाता है या फिर अप साइड पे वीक लगा सकती है मार्केट। तो इस वीक मैं ये समझता हूँ कि जो डॉलर इंडेक्स की कैंडल है उसको या तो एक डोजी टाइप कैंडल क्लोज होना चाहिए, यानी कि जो अब अगले वीक जिसके अंदर एनएफपी भी है, या फिर इसको एक बेरिश कैंडल क्लोज होना चाहिए, तभी हम डॉलर इंडेक्स को आने वाले वीक्स में सेल कर पाएंगे। सो लेट्स सी कि क्या होता है। अगर मैं डेली चार्ट के तरफ बढ़ता हूँ तो डेली चार्ट के अंदर आप देखें कि ये जो एरिया है इसको मैंने ऑलरेडी मार्क किया हुआ है। ये देखें मार्केट ने ऑलरेडी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल की थी और मार्केट ने ये या इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा you know डोजीज़ बनाई है। अब हो सकता है अगेन यही सिनेरियो हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट का, एक सौ चार इशारिया पाँच सौ, एक चार इशारिया छः सौ, सात सौ में मार्केट यहाँ पे डोजीज़ बनाना शुरू करे तो फिर हम वहाँ पे एक सेल साइड एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और मार्केट ऑलरेडी अपनी मूविंग एवरेज लाइन को ब्रेकआउट कर चुकी है इन डेली चार्ट, बट यहाँ पे एक अच्छी रेजिस्टेंस लेवल मौजूद है। अगर इस रेजिस्टेंस लेवल को मार्केट जो है वो खातर ख्वाह नहीं लाती तो ये एक और आगे एक बड़ी चुनौती मौजूद है जो कि आलमोस्ट एक सौ पाँच इशारिया एक सौ पे बनती है, जिसका मंथली चार्ट पे मैंने जिक्र किया था। So yes there is many thing जिनको हमें देखना है। और यहाँ पे देखें मार्केट एक दफ़ा नहीं, दो दफ़ा नहीं, काफ़ी दफ़ा मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रगल की है और मुझे लगता है कि मार्केट यहाँ पे दोबारा भी स्ट्रगल कर सकती है। तो मैं इससे ज़्यादा मार्केट को ऊपर जाता हुआ नहीं देख रहा, लेकिन फ़िलहाल डॉलर इंडेक्स बुलिश है। At the end of the day result ये है कि पिछले पाँच छः वीक से डॉलर इंडेक्स बुलिश है और आने वाला ये महीना जो है इसकी क्लोजिंग और इसके वीक की क्लोजिंग हमें बताएगी कि डॉलर इंडेक्स ने आने वाले दिनों में कहाँ पे जाना है। सो डॉलर इंडेक्स की तो ये स्टोरी है। अब हम टेन ईयर यील्ड को देख लेते हैं, क्योंकि टेन ईयर यील्ड मुझे पहले अलर्ट कर देता है कि डॉलर इंडेक्स में सेलर आने वाला है या नहीं। तो ये टेन ईयर यील्ड की खूबी है। और लास्ट वीक में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको बहुत ज़्यादा लॉसेज में बचाया भी है कि जब गुड डॉलर इंडेक्स तो अप जा रहा था, लेकिन टेन ईयर यील्ड बेरिश आ रहा था, तो मैंने पहले ही बता दिया आपको कि यार अब गोल्ड को जो है ट्रेड नहीं कर सकते हम सेल में, क्योंकि टेन ईयर यील्ड गिरना शुरू हो गया, तो इसका मतलब है डॉलर इंडेक्स भी गिरेगा तो गोल्ड अप जाएगा। तो वाकई ऐसा ही हुआ, डॉलर इंडेक्स गिरा बाद में और गोल्ड अप साइड पर गया, और ये हमने देखा भी है और लास्ट वीक में मार्केट ने ऐसा किया भी है। तो ये मंथली चार्ट पाँच दिन रहते हैं इसकी क्लोजिंग में भी, तो मंथली क्लोजिंग नहायत ज़रूरी है जो कि इसी वीक के अंदर क्लोजिंग होगी। इसके अलावा वीकली क्लोजिंग ने ऑलरेडी बता दिया है, जो कि जो कि जो कि डॉलर इंडेक्स ने सेल नहीं बताया, डॉलर इंडेक्स अभी भी कह रहा है बाय, लेकिन वीकली टेन ईयर यील्ड के चार्ट ने मुझे बता दिया है कि yes there is sell compiling right now और मार्केट सेल में आ सकती है और अपने अच्छे रेजिस्टेंस लेवल से मार्केट मार खा रही है। So that mean so that mean कि हमें डॉलर इंडेक्स में सेल नज़र नहीं आ रही, लेकिन हमें सेल देखनी पड़ेगी, आने वाले दिनों में सेल आ सकती है। उसकी वजह क्या है कि टेन यील्ड में डोजी बन चुके हैं, जिस जो डोजी का जिक्र मैं कर रहा था कि डॉलर इंडेक्स में बनेगी, वो टेन ईयर यील्ड ने ऑलरेडी बना दी है। इसका मतलब ये है कि भाई अब तो सेलिंग आने वाली है डॉलर इंडेक्स में। डॉलर इंडेक्स में सेलिंग आने का मतलब ये है कि गोल्ड में अपसाइड थ्रस्ट कायम होने वाला है। खैर देखते हैं, अभी हम गोल्ड के चार्ट पे नहीं जा रहे। ये रहा भाई डेली का चार्ट, टेन ईयर यील्ड का डेली का चार्ट। इसमें देखें ये वो कैंडल है जिसने ऑलरेडी मुझे बता दिया था कि डाउन साइड पे मार्केट मूव होने वाली है। ये एक कैंडल और फिर दूसरी कैंडल, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैं गोल्ड को सेल करवाने से बचा और मार्केट काफ़ी ज़्यादा अपवर्ड मोमेंटम कायम हुआ। सो, हमें इन इन चीज़ों को देखना चाहिए और ये टेन ईयर यील्ड पहला इंडिकेटर होता है हमारे लिए, डॉलर इंडेक्स में सेलिंग आएगी या नहीं वो पहले ही हमें बताया था। तो यहाँ पे तो मुझे क्लियर कट बता रहा है कि डॉलर इंडेक्स में सेलिंग आने वाली है, ठीक है। लेट्स सी कि आगे क्या होता है। अब हम चलते हैं गोल्ड के चार्ट पर और गोल्ड के चार्ट पर देखते हैं कि गोल्ड में क्या मूवमेंट होने वाली है। तो सबसे पहले हम मंथली चार्ट पर जाएंगे। अगर गोल्ड के मंथली चार्ट की बात करें तो गोल्ड के मंथली चार्ट में मैंने एक ग्रे एरिया क्रिएट किया है। ये ग्रे एरिया आपको नज़र आ रहा है। आ, ये ग्रे एरिया बेसिकली तीन मंथ की कैंडल्स को रिप्रेजेंट करता है, जून, जुलाई एंड अगस्त। ये तीन मंथ्स की कैंडल को रिप्रेजेंट कर रहा है और एरिया बता रहा है। इन तीनों मंथ्स के अंदर अगर मार्केट के हाई की बात की जाए तो वो उन्नीस सौ सत्तर हाई रहा था। अगर इन तीनों मंथ के लो की बात की जाए तो वो अट्ठारह सौ अट्ठानवे पचानवे या फिर उन्नीस सौ का लो रहा। तो ये आप सत्तर डॉलर के अंदर, पचहत्तर डॉलर के अंदर मार्केट मूव करती रही तीनों मंथ के अंदर अंदर अंदर। तो ये हमें क्या बता रही है, सबसे पहले लॉन्ग सिनेरियो देखना इसलिए भी ज़रूरी होता है कि लॉन्ग सिनेरियो में आपको पता चल जाता है कि आपके पास विंडो क्या है ट्रेड करने की। अगर इंट्राडे ट्रेड अगर आपने करनी है तो अपनी एक हैबिट बना लें आप कि मैंने लॉन्ग टाइम फ्रेम पे अपने एनालिसिस स्टार्ट करने हैं और ग्रेजुअली उनको शॉर्ट टाइम फ्रेम पे लेके आना है। सो मंथली जो हमें विंडो मिल जाती है उसके अंदर फिर इंट्राडे ट्रेडिंग हमारे लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है और इस तरीके से हम बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करते हैं। लेकिन प्लीज़ नोट, यहाँ पे मैं इन कैंडल्स को हरगिज़ इग्नोर नहीं कर रहा, ना ही मैं भूला हूँ, ठीक है। ये जो डिवर्जेंस बन रही है और ये मुझे अभी भी स्टिल बता रही है कि मार्केट के अंदर वो डाउन टाइम डाउन सिनेरियो मौजूद है और मैं still I still stand with my 1850 और 1860 सिनेरियो के 1850 और 1860 में मार्केट आती हुई मुझे दिख रही है। इवन मुझे इससे भी ज़्यादा नीचे आती हुई मार्केट दिख रही है। इवन 1700 के लेवल पे, यानी कि 1800 को क्रॉस करके मार्केट 1700 के विंडो में भी दाखिल हो सकती है। तो मुझे तो यहाँ तक गोल्ड के अंदर मंथली चार्ट में दिख रहा है, लेकिन ये कैसे होगा I don't know, ये वक्त बताएगा। अगर आप देखें वीकली के चार्ट को, तो वीकली के चार्ट में देखें मार्केट ने पहले भी दो दफ़ा इसको ब्रेकआउट करने की कोशिश की है, ये देखें, और अभी भी इसकी ब्रेकआउट हुआ नहीं है और ना ही कंफर्म हुआ है। अभी भी मेरे ख्याल से इसकी रिजेक्शन है और मार्केट इधर से मुझे यही बता रही है कि मार्केट इधर से अप जाने के लिए 1970 पे दोबारा जाएगी, जहां से हमने इसकी सेलिंग स्टार्ट की थी। ये देखें, आपको याद होगा कि डोजीज बनी और उधर से मैंने आपको सेल करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा सेल करवा के हमने बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट अर्न किया, माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे कुछ ऐसे दोस्त भी हैं, इंशाल्लाह वो कमेंट में आपको बताएंगे, जिन लोगों ने सौ सौ डॉलर के अकाउंट को ग्यारह ग्यारह हज़ार डॉलर में कन्वर्ट करके अपने विड्रॉज लिए, दो सौ डॉलर को आठ सौ डॉलर में कन्वर्ट कर लिया। तो ये स्टोरीज़ वैसे इंस्पायर करने के लिए मैं लोगों को नहीं सुनाता, ये गलत चीज़ है, मनी मैनेजमेंट का इस्तेमाल नहीं उन्होंने किया, लेकिन हाँ लोगों ने ह्यूज प्रॉफिट अर्न किए हैं, इसमें कोई शक नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। वीकली में भी मुझे गोल्ड सेल में ही नज़र आ रहा है। देखिए ये चीज़ें मैं डिस्कस करता रहता हूँ, आपको सिखाता रहता हूँ, बल्कि मैं आपके टाउन्स में भी आपके मिलता रहता हूँ आपको, ताकि आपको जो मोटिवेट करता रहूँ और आपको जहाँ पे गलत है आपको वो समझाता रहूँ। इसके लिए मैं टाउन टू टाउन विजिट करता रहता हूँ, हर शहर में मीटअप करता रहता हूँ। लास्ट वीक हम सियालकोट मीटअप में थे, लेकिन नेक्स्ट मंथ हम पेशावर मीटअप में आ रहे हैं, आपके सिटी पेशावर में है। लेकिन उससे भी पहले हम जहलम में एक मीटअप कर रहे हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप अपनी इवेंट में रजिस्ट्रेशन करें और पेशावर में या झेलम में जहाँ पे भी आपका सिटी है, कंफर्टेबल है, आप वहाँ पे ज़रूर मीटअप हमारा ज्वाइन करें और हमारे साथ मिलके बैठ के इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें जो आप फेस कर रहे हैं ट्रेडिंग में। ओके, तो वीकली में भी गोल्ड के अंदर फ़िलहाल वो सेल का सिनेरियो जो है, ये देखें, वो जो सेल का सिनेरियो है वो अभी तक कंटिन्यू है और वो मेरे ख्याल से कंटिन्यू रह सकता है, लेकिन यहाँ पे एक हर्डल आ गई है। वो हर्डल क्या है? वो हर्डल ये है कि मार्केट अपने सपोर्ट से अप जा रही है। अगर आप मंथली में भी देखें और वीकली में भी देखें तो अभी हमें क्लोजिंग का सहारा लेना पड़ेंगे। ये सारी डिटेल्स कि कब बाइंग से रुक जाना है, कब सेलिंग से रुक जाना है, कब बाइंग में जाना है, कब सेलिंग में जाना है, हम अपने दादा उस्ताद के ग्रुप में वॉइस मैसेजेस के थ्रू बताते ही रहते हैं। देखिए सारा कुछ FREE बता देंगे तो हम लोग अपनी वैल्यू खो बैठेंगे, हमारे मटेरियल की वैल्यू कोई नहीं रहेगी। सो दादा उस्ताद का व्हाट्सअप ग्रुप अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से जारी है। उसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 400 से ज़्यादा मेंबर हो चुके हैं और वो 400 के 400 बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं।
तो आपसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आपको बाल टू बाल कमेंट्री मिले, लाइव स्ट्रीम के अलावा भी आपको सपोर्ट मिले, तो आप हमारे दादा उस्ताद के ग्रुप में शामिल हो जाएं। दादा उस्ताद के ग्रुप में शामिल होने के लिए आप इस नंबर पर राब्ता करें और अपनी जो भी रिक्वेस्ट है वो दायर करें कि आप पाकिस्तान से हैं तो आपको फेसबुक की मेंबरशिप लेनी पड़ेगी, अगर आप इंटरनेशनल ऑडियंस में से हैं तो आपको यूट्यूब की मेंबरशिप भी से भी गुजारा हो जाएगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ज़रूर फेसबुक की कम्युनिटी को और व्हाट्सएप की कम्युनिटी को ज्वाइन करें। तो नंबर पे मैसेज करें, डिटेल लें और आज ही दादा उस्ताद के मेंबर बन जाएं। अगर वीकली में माने तो हमें थोड़ी बाइंग दिख रही है, लेकिन मंथली और वीकली दोनों में ही at the end of the week and month closing के ऊपर हम डिपेंडेंट कर रहे हैं। जिस तरह गवर्नर पॉल अपनी स्पीच में कहता है कि we are data dependent and indicator dependent है, डाटा डिपेंडेंट है, इसी तरह हम भी क्लोजिंग डिपेंडेंट है। हम जो टेक्निकल एनालिस्ट हैं वो कैंडल की क्लोजिंग पे ही जाके अपना मूड बनाते हैं कि हमने इसको बाय करना है या नहीं। तो आप भी इस चीज़ को देखिएगा। ओके जी, अब मैं चलता हूँ डेली के चार्ट की तरफ। डेली के चार्ट में अगर देखें तो मार्केट पिछले दो दिन से मुसलसल डोजीज क्रिएट कर रही है। एक दिन छोटी डोजी क्रिएट की और दूसरे दिन बड़ी डोजी क्रिएट कर दी मार्केट ने, विच मीन कि जिस तरीके से गोल्ड के अंदर सेलिंग हो रही थी अब वो रुक गई है और मार्केट अब हमें इंड्यूस कर रही है, मार्केट हमें मैनिपुलेट कर रही है और हमें वो अभी भी ये दिखाना चाह रही है कि मैं सेल में जा रही हूँ। हकीकत में ऐसा नहीं है। हकीकत में मार्केट में डॉलर इंडेक्स भी हमें दिखा रहा है कि मैं बाय जा रहा हूँ, लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है। हमें टेन ईयर यील्ड ने बता दिया कि टेन ईयर यील्ड में सेलिंग आ रही है। सो अगर आपको सेलिंग नज़र आ रही है टेन ईयर यील्ड में तो डैट मीन कि कल परसों वो आपको डॉलर इंडेक्स में भी नज़र आ जाएगी और फिर बाइंग नज़र आएगी हमें गोल्ड में। सो, मैं इस सूरत में आपको कहूँगा कि हमें बिल्कुल भी मार्केट के ट्रैप में नहीं आना चाहिए और इंड्यूस नहीं होना चाहिए। हमें गोल्ड को टाइम देना चाहिए और हमें अगर अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो हमें बाय भी करना चाहिए और सेल भी करना चाहिए। लेकिन वो कैसे, चलिए मैं बताता हूँ। तो मंथली में आपको बता रहा था कि ये मंथली की जो क्लोजिंग है ना, ये अगर नीचे वाली विक्स विक्स नीचे वाली साइड पे ज़्यादा लंबी विक दे देगी ना, तो हमें गोल्ड में बाइंग देखनी चाहिए। तो गोल्ड में हम अगले वीक से अगले महीने से बाय देखेंगे। इसी तरीके से अगर हम अपने वीकली चार्ट की बात करते हैं ना, और वीकली चार्ट के अंदर भी हमें ये मजबूत तरीन अगले वीक भी क्लोजिंग मिलती है, ये जो बाय की हमें इस वीक क्लोजिंग मिली है तो हम बाय देखेंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता, उलट होता, तो फिर हम सेलिंग देखेंगे। By the help of closing हम ये जज करेंगे कि हमने बाय करना है गोल्ड को फ्यूचर में या सेल करना है। ओके, तो डेली चार्ट पे मैं वापस चलता हूँ और आपको लेवल्स बता देता हूँ हमारे पास कौन कौन से लेवल है बाय करने के या सेल करने के। टू बी वेरी ऑनेस्ट, यहाँ से हमें बाय देखना चाहिए जो कि 1890 और 1888 या फिर 1885 का लेवल बनता है।
आपको अगर बाय में देखना है मार्केट को तो इन लेवल से देखें। 1900 का लेवल भी एक अच्छा लेवल है मार्केट को गोल्ड को बाय करने के लिए। और अगर हमने गोल्ड को सेल में देखना है तो गोल्ड को सेल देखने के लिए हमें 1940 और 1950 के लेवल से सेल देखना पड़ेगा। तो मार्केट जिस तरह मंथली में देखें, कुछ लोग कहते हैं सर जी आपने तो एक क्लियर डायरेक्शन दी नहीं, ना बाय कहा ना सेल कहा, आपने कहा यहाँ से बाय होगा यहाँ सेल होगा। देखिए जब मार्केट ही क्लियर नहीं है, जब मैंने आपको मंथली चार्ट दिखाया और मंथली में मैंने दिखाया कि जून में, जुलाई में और अगस्त में मार्केट एक ही जगह पे रही पूरा तीन महीने के अंदर अंदर सत्तर डॉलर के अंदर अंदर मूव कर रही थी, पचहत्तर डॉलर के अंदर अंदर मूव कर रही थी। तो डैट मीन मार्केट अब दोबारा भी उन्नीस सौ पचास से लेके उन्नीस सौ लेवल के दरमियान भी मूव कर सकती है। लेकिन ये सारी चीज़ें आपको मैं बाल टू बाल मैं कमेंट्री करूंगा आपके दादा उस्ताद ग्रुप में, या फिर मैं लाइव स्ट्रीम जब अटेंड आप करते हैं इवनिंग में, तो लाइव स्ट्रीम के दौरान भी आपको पता है फ्राइडे वाले दिन हमारी फ्री में स्ट्रीम होती है मॉर्निंग की। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सोलह प्लस सिग्नल मैंने फ्री आके फ्राइडे को दिए मॉर्निंग की स्ट्रीम में, और इवनिंग तक सोलह के सोलह ऑर्डर्स प्रॉफिट में चल रहे थे और अच्छा प्रॉफिट अर्न किया लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह। तो market day by day work करती है, बिकॉज हम इंट्राडे ट्रेडर हैं तो इंट्राडे प्रॉफिट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अगर हम वीकली एनालिसिस की बात करें तो मैं देख रहा हूँ कि मार्केट अगर इन लेवल्स में आती है तो इन लेवल से अच्छा बाय देखा जा सकता है उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ चालीस या उन्नीस सौ पचास तक। और अगर मार्केट पहले उन्नीस सौ पचास पर चली जाती है तो उन लेवल से अच्छा सेल देखा जा सकता है उन्नीस सौ पचास से लेके उन्नीस सौ तक के लेवल में। और अगर हम बात करें कि अगर मार्केट ऐसी कौन सा सिनेरियो होगा कि मार्केट एक साइड पे निकल जाए, तो उस सूरत में मार्केट को और डॉलर इंडेक्स को बहुत तगड़ा स्टांस चाहिए, जो कि अभी हमें नज़र नहीं आ रहा। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। हम हमारे हमने एक टूल आपको दिया हुआ है, फ्री टूल दिया हुआ है, which is Fed watch tool. इसके अंदर अगर आप देखें तो रेट हाइक के चांसेस ट्वेंटी परसेंट है, जबकि नो चेंज के चांसेस अस्सी परसेंट है। ये देखें, ये ये देखें अस्सी परसेंट, और ईज के चांसेस ज़ीरो हैं। फेड चेयर पोल की जो लास्ट स्पीच थी उसमें भी उन्होंने यही कहा कि हम डाटा डिपेंडेंट हैं, इन्फ्लेशन अभी भी टू हाई है, हम रेट हाइकिंग की तरफ दोबारा भी जाएंगे, लेकिन इस मंथ नहीं, शायद हो सकता है अगली दफ़ा हम रेट हाइक करें। इस साल में उन्होंने कहा है कि हम रेट कट की तरफ नहीं जाएंगे, बल्कि हमें ज़रूरत है मजीद रेट हाइकिंग की। तो डैट मीन डॉलर बुलिश है और पोल हॉकिश है, और बाकी जितने भी पोल के मेंबर बोल रहे थे, हारकर था या दूसरे तीसरे थे, वो सारे हॉकिश हैं। लेकिन उसकी बुनियाद क्या है? अगर पीछे कुछ नहीं है तो मार्केट किसी भी टाइम क्रैश कर सकती है डॉलर की। जिस तरह के अभी आपको देखा ब्रेग्जिट का भी सबमिट के दौरान इंडिया ने बड़ा अच्छा पावर शो किया है, चंद्रयान थ्री सक्सेसफुल हुआ है, उसके लिए जितने भी इंडियंस हैं उनको मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि चंद्रयान थ्री थ्री की कामयाबी पे उनको मुबारक हो। अब मेरे ख्याल से इंडिया तरक्की के रास्तों में इंडिया ने एक मजबूत कदम शो किया है ब्रेग्जिट की कॉन्फ्रेंस के अंदर, और मेरे ख्याल से ये अमेरिका के लिए भी एक डायरेक्ट थ्रेट है और डॉलर इंडेक्स के ऊपर इससे फ़र्क पड़ेगा आने वाले दिनों में। सो माय डियर फ्रेंड, इन चीज़ों को लेके जब मार्केट इतनी कंफ्यूज है तो फिर हमें डॉलर के अंदर भी थोड़ा सा हायर हाई और लोअर लोज देखने पड़ेंगे। जब मार्केट अपना एक नया लो क्रिएट करना चाहती है तो उसके लिए मार्केट को सबसे पहले ऊपर आना पड़ेगा और उसके बाद मार्केट दोबारा 1880 की रेंज ब्रेक करेगी और 1860 में हम देखेंगे। ओवरऑल मैं इस मंथ की और इस वीक की क्लोजिंग का वेट करूंगा और उसके बाद ट्रेड का कोई डिसीजन लूंगा कि मैंने मार्केट को सेल करना है या बाय करना है। बाकी मैं साथ साथ आपको दादा उस्ताद के ग्रुप में और इवनिंग की लाइव स्ट्रीम में गाइड करता जाऊंगा। ओपन इंटरेस्ट इस दफ़ा मैं नहीं आपको दिखा सकता, ना ही कोर्ट रिपोर्ट, वो सिर्फ दादा उस्ताद के मेंबरान को ही मैं ग्रुप में सेंड करूंगा। वो देखने के लिए आप हमारे दादा उस्ताद के ग्रुप को ज्वाइन कर लें। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।